Sainik School के एग्जाम में अगर आपकी रैंकिंग चेंज हुई है, पहले रैंकिंग कुछ और दिखा रही थी और अभी कुछ और दिखा रही है, तो मेरे साथ जुड़े रहिए। मेरा नाम है श्रेष्ठ गुप्ता और मैं edu mansion चैनल पे आप लोगों का स्वागत करता हूँ। नए हो अगर आप चैनल पे तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लो ताकि E counseling से रिलेटेड और Sainik School से रिलेटेड सारा डेटा मैं आपको देता रहूँ वीडियोस के थ्रू। और अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं तो मेरे ग्रुप को ज्वाइन करें, टेलीग्राम और WhatsApp ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। फटाफट से शुरू करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट किए। आप लोगों के दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा, जिन्होंने भी रिजल्ट पे फोकस किया, कि भाई साहब अभी कुछ दिन पहले स्कोर कार्ड आया था, स्कोर कार्ड हमने देखा था तो उसमें हमारे मार्क्स आए थे और हमारी रैंकिंग आई थी। फिर क्या हुआ कि आपने स्कोर कार्ड में वो पीडीएफ डाउनलोड कर लिया और अभी वेट कर रहे थे 6 मार्च तक का कि E counseling शुरू होगा। E counseling शुरू होते ही आपने E counseling भरा और आपने क्या देखा कि भाई साहब E counseling के अंदर में आपकी रैंकिंग कुछ और दिखा रही है और स्कोर कार्ड में कुछ और थी। एक्चुअली में इसका रीजन ये है कि अभी रिसेंटली आंसर की में बदलाव किए गए हैं। तो जो आंसर की पहले लॉन्च हुआ था गवर्नमेंट के साइड से, उसमें कुछ चेंजेस किए गए हैं और उसमें कुछ अपडेट किया गया है, उसकी वजह से कई बच्चों के मार्क्स आगे पीछे हुए हैं। तो मार्क्स में भी थोड़े बदलाव हुए हैं जिसकी वजह से रैंक भी अप डाउन हुआ है। तो इस तरीके से अगर आप देखोगे तो आपको रियलाइज होगा कि भाई साहब आप इसमें कुछ नहीं कर सकते, आपकी रैंकिंग अगर चेंज हुई है तो हुई है, खत्म बात, there is nothing you can do. हाँ, आप अपना नया जो आंसर की है उसको चेक करिए वापस से, और मैं बता देता हूँ कहाँ पर वो नया आंसर की मिलेगा। और अगर आपको लग रहा है कि आपके साथ गलत हुआ है तो आप फिर वहां पर क्लेम कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं यहाँ पर एनटीए वालों को कि भाई साहब आपके साथ गलत हुआ है। बाकी मैं बता देता हूँ कि आप आंसर की कैसे चेक करोगे। यहाँ पर आप देखो ये वेबसाइट दिखाई दे रहा है, इस वेबसाइट पे आपको आना है। वेबसाइट का नाम है A I S S double E dot N T A dot N I C dot in. जैसे यहाँ पर आओगे तो नीचे आप आओगे तो नीचे देखो यहाँ पर पब्लिक नोटिस है। पब्लिक नोटिस के अंदर में आपको दिखाई दे रहा होगा final answer key of class six और ऊपर में है final answer key of class ninth. आप जिस भी क्लास में है उसके हिसाब से आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर final answer key of class six को आप क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली खुल जाएगा ये आपका आंसर की का लिस्ट जिसमें आंसर अपडेट हुए हैं। अलग अलग के लिए अलग अलग है फाइनल आंसर की। जैसे यहाँ पर देखिए एसएमईज लैंग्वेज जिन्होंने लिया था उनके लिए सेट जे है, फिर सेट के है एसएमईज वालों के लिए, ऐसा करते करते सारा सेट है। वैसे ही आप नीचे जाओगे तो बंगाली आएगा, बंगाली के बाद करते करते इंग्लिश। अब जैसे यहाँ पर देखो इंग्लिश है, इंग्लिश में आपका सेट जे जो था, इंग्लिश में इसको जूम इन कर लेता हूँ एक बार मैं। यहाँ पर देखो जो सेट जे था उसके लिए इंग्लिश के ये आंसर्स हैं, मैथमेटिक्स के आंसर्स दिए हैं, जनरल नॉलेज के आंसर्स दिए हैं और इंटेलिजेंस के आंसर दिए हैं। यहाँ पर ये जो ड्रॉप्ड लिखे हुए हैं उसमें बोनस मिला है, सारे बच्चों को उसमें मार्क्स दिया गया है। तो ड्रॉप्ड क्वेश्चन का मतलब क्वेश्चन गलत था।
और यहाँ पर मल्टीपल जो आंसर्स दिए हैं इसका मतलब ये था, जैसे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 17 में देखिए वन टू फोर दिया है, इसका मतलब ये था कि भाई साहब इसमें आपने अगर वन या टू या फोर डाला था, फोर डाला था तो चारों में आपको तीनों में आंसर आपको सही मिलेगा। तो इस तरीके से आप देखोगे तो ये इंग्लिश का अपडेट आया है, आप चेक कर सकते हो एक बार कि कौन से इसमें आंसर की चेंजेस हुए हैं। हिंदी वाले जो हैं वो हिंदी वाले के लिए चेक कर सकते हैं, इंग्लिश में सेट के भी दिया है तो सारे सेट्स आपको मिल जाएंगे यहाँ पर। तो ये अपडेट चेक करने के बाद आप फिर से कैलकुलेट करो आपके मार्क्स, मार्क्स में कुछ चेंजेस आए होंगे तो रैंक में भी चेंज आएगा, अदरवाइज रैंक में चेंज नहीं आना चाहिए। फिर भी अगर चेंज आता है तो आप एक बार क्लेम करके देख लो, बट मेरे को नहीं लगता कोई खास डिफरेंस आने वाला है। तो आप फोकस क्या चीज पे करो, आप सिंपली अपना मान के चलो कि भैया जो होना है वो E counseling में ही होगा, ज्यादा माथापच्ची करने से कोई फायदा नहीं है। अगर रैंक में तीन चार हजार दस हजार का डिफरेंस है तो ठीक है, आप करो उसको, कुछ इशू है तो। अदरवाइज अगर थोड़े बहुत रैंक का डिफरेंस है, चार सौ पांच सौ दो सौ तीन सौ मार्क्स का, सॉरी रैंक का डिफरेंस है, तो आप बहुत ज्यादा लोड मत लो। तो आई थिंक आप लोगों को चीजें समझ आई होंगी। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में डालो, मैं आपका रिप्लाई दूंगा। चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लेना ताकि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। तब तक मिलते हैं, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए श्रेष्ठ सर की क्लास। जय हिंद।